दोस्तों आज के हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि आप घर बैठे जाति प्रमाण पत्र के लिए online apply कैसे करेंगे। जाति प्रमाण पत्र बनाने के लिए आपको ब्लॉक जाने की कोई भी जरूरत नहीं है। आप घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन के माध्यम से या फिर लैपटॉप के माध्यम से इसे ऑनलाइन बना सकते हैं और बन जाने के बाद आप इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। बिल्कुल नया तरीका बताने वाला हूँ जिससे कि आप 2024 में बड़े ही आसानी से आप घर बैठे ऑनलाइन के माध्यम से जाति प्रमाण पत्र बना सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को कहीं से भी स्किप नहीं कीजिएगा, क्योंकि आज के हम इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस बताएंगे कि कैसे आपको जाति प्रमाण पत्र बनाना है और बन जाने के बाद आपको कैसे इसे डाउनलोड करना है और कैसे आप इसका Status check करेंगे उसका भी जानकारी बताएंगे। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा और वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इसे Like Share जरूर कीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि जो भी इस प्रकार की अपडेट होगी वो सबसे पहले आप तक पहुंचती रहेगी। तो चलिए बिना देरी के आज के हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो आपको जाति प्रमाण पत्र बनाने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल या लैपटॉप में गूगल ओपन करना है। उसके बाद सर्च बार में सर्च करना है सरकारी इंफॉर्मेशन। जैसे ही आप सरकारी इंफॉर्मेशन लिखकर सर्च करेंगे आपके सामने इस प्रकार से सरकारी इंफॉर्मेशन का लिंक मिलेगा। इसी लिंक पर आपको क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे सरकारी इंफॉर्मेशन का ऑफिशियल वेबसाइट पर रिडायरेक्ट हो जाएंगे। इस वेबसाइट पर आने के बाद यहाँ पर आपको नीचे को स्क्रॉल करके नीचे आना है। नीचे में यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा R T P S apply online का, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार से एक न्यू पेज ओपन होगा। इस पेज का डायरेक्ट लिंक हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिए हैं, वहां से भी आप डायरेक्ट इस पेज पर आ सकते हैं। इस पेज पर आने के बाद यहाँ पर आपको नीचे को स्क्रॉल करके नीचे आना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर आप महत्वपूर्ण लिंक वाले सेक्शन में देखेंगे एक ऑप्शन मिलेगा online apply का। इसी के सामने यहाँ पर आपको क्लिक here का ऑप्शन मिलेगा। इसी क्लिक here पे आपको क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे सर्विस प्लस के ऑफिशियल वेबसाइट पर आप रीडायरेक्ट हो जाएंगे। इस वेबसाइट पर आने के बाद यहाँ पर आप दो तरीके से जाति प्रमाण पत्र बना सकते हैं। पहला तरीका यहाँ पर यह है कि यहाँ पर आपको नीचे को स्क्रॉल करके नीचे आना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे लोक सेवाओं का अधिकार की सेवाएं वाले सेक्शन में एक ऑप्शन मिल रहा है सामान्य प्रशासन विभाग का, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको आवासीय प्रमाण पत्र का निर्गमन का ऑप्शन मिलेगा, जाति प्रमाण पत्र का निर्गमन का ऑप्शन मिलेगा, आय प्रमाण पत्र का निर्गमन का ऑप्शन मिलेगा। तो इस वाले लिंक पर क्लिक करके यहाँ से भी आप jati prman patra के लिए online apply कर सकते हैं। लेकिन हम यहाँ पर आपको जो प्रोसेस बताने वाला हूँ वो लॉगिन करके बताने वाला हूँ, तो उसके लिए यहाँ पर आपको ऊपर में ऑप्शन मिलेगा लॉगिन का, इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे में ऑप्शन मिलेगा लॉगिन के लिए आगे बढ़ेगा, इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने लॉगिन वाला पेज ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों अब यहाँ पर आपको अपना यूजर आईडी और Password डाल करके इस वेबसाइट पर लॉगिन हो जाना होगा। अगर आपके पास यूजर आईडी और Password नहीं है तो इस वेबसाइट का यूजर आईडी और Password आप बिल्कुल फ्री में कैसे बनाएंगे जिस टॉपिक पर हम ऑलरेडी वीडियो बना चुके हैं उस वीडियो का लिंक को आई बटन में और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहां से आप जा करके उस वीडियो को देख सकते हैं और बड़े ही आसानी से आप इस वेबसाइट का यूजर आईडी और Password बिल्कुल फ्री में बना सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पर लॉगिन करने के लिए यहाँ पर जो मोबाइल का ऑप्शन मिल रहा है इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेते हैं। आप इस तीनों माध्यम में से किसी भी एक माध्यम से लॉगिन कर सकते हैं। तो हम मोबाइल वाले माध्यम से लॉगिन करते हैं। उसके बाद यहाँ पर मोबाइल नंबर हम अपना इंटर कर देते हैं और Password जो यहाँ पर इंटर करने का ऑप्शन मिल रहा है तो हम यहाँ पर Password इंटर कर देते हैं। और उसके बाद यहाँ पर जो बॉक्स मिल रहा है इस बॉक्स में चेकआउट करने के बाद साइन इन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। अगर आप इस वेबसाइट पर पहले से रजिस्ट्रेशन किए हुए हैं और आप अपना Password भूल चुके हैं तो यहाँ पर आपको फॉरगेट Password का ऑप्शन मिलता है, जहाँ से आप अपना Password फॉरगेट भी कर सकते हैं या फिर आप अपना यूजर आईडी फॉरगेट करना चाहते हैं तो उसके लिए यहाँ पर आपको फॉरगेट यूजर आईडी का ऑप्शन मिलेगा, जहाँ से आप यूजर आईडी को भी फॉरगेट कर सकते हैं। तो चलिए पहले हम इस वेबसाइट पर लॉगिन हो जाते हैं, उसके बाद हम आगे का प्रोसेस आपको बताते हैं। इस वेबसाइट पर लॉगिन होने के बाद इस प्रकार का डैशबोर्ड ओपन होगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे अप्लाई फॉर सर्विस का ऑप्शन मिलेगा, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद व्यू ऑल अवेलेबल सर्विस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब आपके सामने इस प्रकार का पेज ओपन होगा और यहाँ पर आपको सर्च का ऑप्शन मिलेगा। तो इस वाले ऑप्शन में आपको कास्ट लिखकर सर्च करना है। जैसे ही आप कास्ट लिखकर सर्च करेंगे यहाँ पर आपके सामने इस प्रकार से तीन ऑप्शन शो करने लगेगा जाति प्रमाण पत्र बनाने के लिए। तो यहाँ पर आप देखेंगे issue of cast certificate है तो आरओ लेवल का ऑप्शन मिल रहा है, दूसरे नंबर पे इसी ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद अब आपके सामने इस प्रकार से jati Praman patra बनाने वाला फॉर्म ओपन हो जाएगा। तो इस फॉर्म को आपको अच्छे तरीके से फिल करना है। तो यहाँ पर देखिए सबसे ऊपर में आपको ऑप्शन मिलेगा जेंडर का। तो यहाँ पर आप जिसका भी बना रहे हैं उसका जेंडर सिलेक्ट कर लीजिएगा। जैसे आप किसी पुरुष का बना रहे हैं तो यहाँ पर आप मेल वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कीजिएगा। अगर आप स्त्री का बना रहे हैं तो यहाँ पर आप फीमेल वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर अभिवादन का ऑप्शन मिलेगा, तो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से आप अभिवादन को सिलेक्ट भी कर सकते हैं, जो भी अभिवादन आप रखना चाहते हैं। अगर यहाँ पर अभिवादन नहीं देना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको कोई अभिवादन नहीं वाले ऑप्शन को ही सिलेक्ट रहने देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे में एक ऑप्शन मिलेगा नेम ऑफ अप्लीकेंट का। तो यहाँ पर आप जिनका भी जाति प्रमाण पत्र बना रहे हैं उनका नाम इंग्लिश में इंटर करना है और यहाँ पर आपको हिंदी में इंटर करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको उनके फादर का नाम इंग्लिश में फिलअप करना है और यहाँ पर हिंदी में फिलअप करना है। अब यहाँ पर आपको उनके माता का नाम इंग्लिश में फिलअप करना है और यहाँ पर आपको हिंदी में फिलअप करना है। अगर आप किसी Shadi shuda mahila का jati Praman patra बना रहे हैं तो यहाँ पर आपको नेम ऑफ हस्बैंड वाला ऑप्शन को भी फिल करना होगा, वरना आप इसे खाली भी छोड़ सकते हैं। Shadi shuda mahila का jati Praman patra kaise banaye जाता है, जिस टॉपिक पर हम ऑलरेडी वीडियो बना चुके हैं उस वीडियो का लिंक आई बटन में और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से जाकर आप उस वीडियो को देख सकते हैं और बड़े ही आसानी से आप Shadi shuda mahila का भी जाति प्रमाण पत्र बना सकते हैं। अब यहाँ पर आपको नीचे आना है, नीचे में आपको मोबाइल नंबर इंटर करना होगा और यहाँ पर आपको ईमेल आईडी इंटर करना होगा। तो यहाँ पर आप वही मोबाइल नंबर इंटर कीजिएगा जो आपका मोबाइल नंबर चालू हो।
और यहाँ पर भी आप वही ईमेल आईडी इंटर कीजिएगा जो ईमेल आईडी आपके मोबाइल में लॉगिन होगा। उसके बाद यहाँ पर आप नीचे आइएगा, नीचे यहाँ पर आप देखेंगे तो परमानेंट एड्रेस का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पर आपको परमानेंट एड्रेस फिलअप करना है। तो उसके लिए यहाँ पर आपको सबसे पहले स्टेट का नाम सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको डिस्ट्रिक्ट का नाम सिलेक्ट करना है। और अब यहाँ पर आपको अनुमंडल का नाम सिलेक्ट करना है। तो जिस भी अनुमंडल से आप बिलोंग करते हैं उसका नाम सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आप ब्लॉक का नाम सिलेक्ट कीजिएगा। अब यहाँ पर आप देखेंगे तो ऑप्शन मिलेगा स्थानीय निकाय का प्रकार, यानी कि आप इनमें से किस एरिया से बिलोंग करते हैं। तो हम यहाँ पर ग्राम पंचायत से बिलोंग करते हैं तो हम ग्राम पंचायत वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेते हैं। आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको वार्ड नंबर डालने का ऑप्शन मिलेगा तो यहाँ पर आप वार्ड नंबर इंटर कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको ग्राम पंचायत का ऑप्शन मिलेगा। इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ से आप अपने पंचायत का नाम सिलेक्ट कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आना है। नीचे यहाँ पर आपको अपने विलेज का नाम फिलअप करना है और यहाँ पर आपको पोस्ट ऑफिस का नाम इंटर करना है। अब यहाँ पर आपको पुलिस स्टेशन का ऑप्शन मिलेगा तो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपका जो भी थाना पड़ता है उसका नाम यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिएगा। और यहीं पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा पिन कोड का, तो यहाँ पर आपको अपने एरिया का पिन कोड इंटर करना है। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे तो प्रेजेंट एड्रेस वाला पेज ओपन हो जाता है। तो अब यहाँ पर आपको प्रेजेंट एड्रेस फिलअप करना है। तो अगर आपका प्रेजेंट एड्रेस अलग है तो यहाँ पर आप प्रेजेंट एड्रेस को भी बारी बारी से सारा डिटेल्स को फिलअप कर लीजिएगा। अगर आपका परमानेंट एड्रेस और प्रेजेंट एड्रेस दोनों सेम है तो यहाँ पर आपको इस वाले बॉक्स में टिक करना होगा। इसमें आप जैसे ही टिक कीजिएगा यहाँ पर आपका प्रेजेंट एड्रेस भी ऑटोमेटिक फिलअप हो जाएगा। और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा आधार नंबर का, तो आधार नंबर यहाँ पर आप इंटर कीजिएगा। लेकिन यहाँ पर आधार नंबर इंटर करते समय आप एक बात को ध्यान रखिएगा कि अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है तो ही यहाँ पर आधार नंबर को इंटर कीजिएगा, वरना आप इस बॉक्स को खाली छोड़ दीजिएगा। अगर यहाँ पर आप आधार नंबर इंटर करते हैं तो आपके आधार कार्ड से जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा जिसको आपको वेरीफाई करना होगा। तो इसलिए आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा तो ही यहाँ पर आधार नंबर इंटर कीजिएगा, वरना आप इसको खाली छोड़ करके नीचे आ जाइएगा। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको फोटो अपलोड करने का ऑप्शन मिलेगा, तो चूज फाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ से आप एक पासपोर्ट साइज फोटो अपलोड कर लीजिएगा। और यहाँ पर आपको ध्यान देना होगा कि आप जो फोटो अपलोड कीजिएगा उस पर आपका सिग्नेचर नहीं होना चाहिए। सिर्फ आपको निवास प्रमाण पत्र बनाने के लिए फोटो पर सिग्नेचर का जरूरत पड़ता है। जाति और आय प्रमाण पत्र के लिए फोटो पर सिग्नेचर का कोई भी जरूरत नहीं पड़ता है, इस बात को आप ध्यान रखिएगा। उसके बाद यहाँ पर आप नीचे आइएगा, नीचे में पेशा का ऑप्शन मिलेगा, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से आप अपना पेशा सिलेक्ट कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको कैटेगरी का ऑप्शन मिलेगा, तो जिस भी कैटेगरी से आपका कास्ट कैटेगरी बिलोंग करता है उस कैटेगरी के यहाँ पर सिलेक्ट कीजिएगा। अब यहाँ पर आपको जाति का ऑप्शन मिलेगा, तो इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ से आप अपना जाति को सिलेक्ट कर लीजिएगा। जाति सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको उप जाति का ऑप्शन मिलेगा तो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से आप अपना उपजाति सिलेक्ट कर लीजिएगा। हमारे कास्ट में जो है उपजाति नहीं आता है तो यहाँ पर उपजाति का कोई भी ऑप्शन शो नहीं कर रहा है। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे जो कैप्चा कोड मिल रहा है, सेम इसी कैप्चा कोड को यहाँ पर आपको इस वाले बॉक्स में इंटर करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे में प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करते ही आपके सामने इस प्रकार से प्रीव्यू पेज ओपन होगा। तो यहाँ पर आपको एक बार अच्छे तरीके से सारे डिटेल्स को मिला लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे को स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है। नीचे में यहाँ पर आपको अटैच एनेक्सुर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अगर यहाँ पर आपका कोई भी डिटेल्स गलत है तो यहाँ पर आप एडिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके उसको सुधार सकते हैं। अगर यहाँ पर आप अपने आधार नंबर को फिल करके आधार नंबर को वेरीफाई किया होगा तो यहाँ पर आपको डायरेक्ट सबमिट का ऑप्शन मिल जाएगा। अटैच एनेक्सुर वाला ऑप्शन आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर आप डायरेक्ट सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा। अगर यहाँ पर आधार नंबर को वेरीफाई नहीं किए हैं तो अटैच एनेक्सुर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपके सामने डॉक्यूमेंट अपलोड करने वाला पेज ओपन होगा। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट सिलेक्ट करना होगा। तो जो भी डॉक्यूमेंट यहाँ पर आप अपलोड करना चाहते हैं उस डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट कर लीजिएगा। और यहाँ पर आप जो डॉक्यूमेंट सिलेक्ट किए हैं उस डॉक्यूमेंट को यहाँ पर चूज फाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करके अपलोड कर लीजिएगा। डॉक्यूमेंट अपलोड करने के बाद यहाँ पर सेव एनेक्सुर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने फिर से एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। और यहाँ पर भी आप देखेंगे तो आपका सारा डिटेल्स शो हो जाएगा, जहाँ पर आपको सारे डिटेल्स को एक बार अच्छे तरीके से मिलान कर लेना है। अगर आप आधार नंबर डाल करके आधार वेरीफाई किया होगा तो यहाँ पर जो है आपके सामने इसी प्रकार से डायरेक्ट सबमिट का ऑप्शन मिलेगा। तो डायरेक्ट सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते ही आपका आवेदन सक्सेसफुल कंप्लीट हो जाएगा और आपके सामने इस प्रकार से आपका रिसीविंग शो हो जाएगा, जिसे आपको प्रिंट करके रख लेना है। और यहाँ पर आप देखेंगे तो बताया गया है कि आपका जो आवेदन है वो 10 दिन में कंप्लीट किया जाएगा। और यहीं पर आप देखेंगे तो आपका जो प्रमाण पत्र बन करके तैयार होगा उसका भी डेट यहाँ पर देखने को मिल जाता है। तो इसी डेट को जो है आप इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो इसका स्टेटस कैसे चेक करना है और बन जाने के बाद कैसे इसको आपको डाउनलोड करना है, जिस टॉपिक पर हम ऑलरेडी वीडियो बना चुके हैं उस वीडियो का लिंक ऊपर आई बटन में और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहां से जाकर आप उस वीडियो को देख सकते हैं और बड़े ही आसानी से आप इसका स्टेटस भी चेक कर सकते हैं और आपका जाति प्रमाण पत्र बन जाता है तो ऐसे में आप इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। अब यहाँ पर आपको इस रिसीविंग को पीडीएफ फॉर्मेट में सेव करने के लिए नीचे आना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा एक्सपोर्ट टू पीडीएफ का, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे ये जो रिसीविंग है वो आपके फोन में पीडीएफ फॉर्मेट में डाउनलोड हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप बड़े ही आसानी के साथ जाति प्रमाण पत्र के लिए online apply कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के हम इस वीडियो में जाति प्रमाण पत्र बनाने का complete process step by step बताएं। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो काफी ज्यादा पसंद आया होगा।
वीडियो पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक कीजिएगा और इसी तरह की अपडेट पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और अभी भी आपके मन में किसी भी प्रकार का कंफ्यूजन है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, हम आपके कमेंट का रिप्लाई देने का पूरी कोशिश करेंगे। तो दोस्तों फिलहाल आज के वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। जय हिंद।